नमस्कार, मैं हूं आपके साथ मनीषा डिंडोरिया। स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। Arvind Kejriwal और Bhagwant Mann जिस तरीके से देखिए चुनावी प्रचार के लिए कभी हिमाचल जाते हैं, कभी गुजरात जाते हैं। अभी पंजाब के सरकारी हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल करके वो अपनी पार्टी का प्रचार कर रहे हैं हिमाचल प्रदेश में। इसका जिक्र मनजिंदर सिंह सिरसा ने भी किया था ट्वीट करके और बताया था कि किस तरीके से Arvind Kejriwal जो है लोगों को ठगने का काम कर रहे हैं और सरकारी पैसा जो है अपने चुनावी प्रचार में लगा रहे हैं। लेकिन जब Arvind Kejriwal से एक पेड चैनल का पेड पत्रकार ये पूछता है कि आप, अ, प्रधानमंत्री मोदी के पास क्यों गए प-, पचास हजार करोड़ लेने के लिए, तो वो बोलते हैं कि किसका पैसा है, पब्लिक का पैसा है, किसी के बाप का पैसा नहीं है। तो विनोद बचेटी जी इस वक्त मेरे साथ हैं, सर से हम बातचीत करेंगे इस पर। सर, जिस तरीके से Arvind Kejriwal बता रहे हैं कि पंजाब, अ, का जो पैसा है पंजाब सरकार का, और अगर वो प्रधानमंत्री से पैसा मांग भी रहे हैं तो पब्लिक का पैसा है, पब्लिक की सेवाओं में ही हम लगा रहे हैं। Delhi की पब्लिक पे क्यों नहीं लगाया ये पैसा आज तक, और पंजाब कर्जे में डूबा हुआ है, कब, अ, करेंगे उसका?
देखिए, Delhi की जनता जो पिछले सात साल से Delhi के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal को कह रही है कि जो हमारा टैक्स का पैसा है, ये तीनों MCD को जो करीबन तेरह हजार करोड़ से ज़्यादा कहीं वो पैसा है, उस पैसे को दो ताकि तीनों MCD डेवलप हो। ये Arvind Kejriwal जी जो कह रहे हैं कि सरकार मतलब ये तो जनता का पैसा है, पंजाब की जनता का पैसा है, पचास हज़ार करोड़ देना चाहिए। उसी तरह सात साल से Delhi की जनता, MCD के सारे कर्मचारी, डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, पैरामेडिकल स्टाफ, सफाई कर्मचारी, वो चिल्ला चिल्ला के हड़ताल कर करके पूरे सात साल तक थक गए कि भैया वो पैसा दीजिए, हमारी सैलरी रिलीज होगी। Delhi के मतलब जो MCD के हॉस्पिटल्स है, हमारे डिस्पेंसरीज होगी, हमारे पार्क हो गया, उनका मेंटेनेंस हो, लेकिन Delhi के मुख्यमंत्री पे बिल्कुल फर्क नहीं पड़ रहा। और आज वो पंजाब में बड़ी बड़ी बात कर रहे हैं। पंजाब के हेलीकॉप्टर, पंजाब की सारी सिस्टम को वो आज हिमाचल और गोवा में उस हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो वो यहाँ की टोपी कहीं और पहनाना, कहीं की कहीं, इस तरह से Kejriwal जी का जो पुराना संबंध रहा है, केवल झूठ बोलना, लोगों को बेवकूफ़ बनाना उनका मेन है। और ये सब जो है बिल्कुल गलत है। उनको पंजाब देखिए एक महीना, एक महीना हो गया, इस एक महीने में कहा था जितने ड्रग माफिया हो गए सबको पकड़ लूँगा, है ना।
जी हाँ,
आज देखिए पंजाब में स्थिति खराब है।
हम्म,
पंजाब के किसान अपने हक मांगने गए तो इन्होंने, इनके लोगों ने उन किसानों की पिटाई कर दी।
बिल्कुल। अच्छा, जिस तरीके से Arvind Kejriwal ने इंटरव्यू में कहा, मतलब इंटरव्यू देख के मुझे तो ऐसा लग रहा था कि जैसे बिठाए हुए हैं और अपनी इमेज सुधारने के लिए Arvind Kejriwal वो इंटरव्यू दे रहे हैं। बोल रहे हैं कि हम तो पब्लिक का पैसा ही, अ, मोदी जी से मांग रहे हैं, मोदी जी अपने घर से थोड़ी लाए हैं पैसा।
Arvind Kejriwal जी से वो, वो तो हम तो सच भी बोले ना तो वो सच सच नहीं लगता।
हम्म,
वो तो जितना ज़्यादा झूठ बोलते हैं उतना ऐसा लगता है पता नहीं कि जिस स्टाइल में बात करते हैं सब चीज़ें हैं।
हम्म,
और हम तो Delhi देखिए सात साल से Delhi के लोगों ने उन पर विश्वास किया।
जी।
आज Delhi की स्थिति खराब है, आज पानी जो है पीने लायक नहीं है, है ना।
हम्म,
बिजली के लोगों के बिल आ रहे हैं गरीबों में, जो पच्चीस पच्चीस गज के जो हमारे Delhi में जो स्लम बस्तियां हैं, जैसे त्रिलोकपुरी हो गया, गोकुलपुरी हो गया, है ना, ये कल्याणपुरी हो गया, यहाँ आज बिल देखिए लोगों के पाँच पाँच दस हज़ार के बिल हैं।
हम्म, हम्म,
घरों में एक पंखा लगा हुआ है, ए, एक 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 दो दो बल्ब है, लेकिन पाँच पाँच हज़ार दस हज़ार के बिल आ रहे हैं।
हम्म, बिल्कुल।
और केवल और केवल केवल यहाँ इस स्टेट को बेवकूफ़ बना दिया। अब दूसरी स्टेट में, अब वो हिमाचल में जा रहे हैं, अब वो गोवा में जा रहे हैं, है ना।
हम्म,
अब हिमाचल में जिस तरह की बात करना, आपस में जिस तरह की बात करना जी, हिमाचल में एक बार Congress आती है, एक बार भाजपा आती है, इस बार आम आदमी पार्टी आएगी, यही नारा इन्होंने उत्तराखंड में भी कहा था, कहा था ना कि एक बार BJP है, इस बार उत्तराखंड।
बिल्कुल।
आज सत्तर में से कम से कम मेरे ख्याल सिक्स छियासठ सड़सठ सीटों में इनकी जमानत जब्त हो गई, वही स्थिति उत्तर प्रदेश में। तो झूठ मनीषा जी ज़्यादा लंबा समय नहीं चलता, और आप इस तरह से झूठ हर जगह आप झूठ बोलेंगे, पब्लिक को बेवकूफ़ बनाएंगे। Delhi में देखिए आज बहुत स्थिति ख़राब है, Delhi में जगह जगह शराब की दुकानें खुल गई है, हर गली गली में शराब की दुकानें, माँ बहनों का गलियों से निकलना मुश्किल हो गया, क्राइम बढ़ गया Delhi में शराब के कारण, लोग नशा कर रहे हैं, चोरियाँ, आप कोई मोबाइल ओपन मोबाइल हाथ में पकड़ नहीं ले सकता, इतनी स्थिति Delhi की ख़राब हो गई।
बिल्कुल। अच्छा, जिस तरीके से Bhagwant Mann ने हमेशा ये बोला है कि चरणजीत सिंह चन्नी जो है पंजाब की सरकार का जो पैसा है उसका दुरुपयोग करते हैं, हेलीकॉप्टर लेके चले जाते हैं कहीं भी किसी भी दौरे पर। अब Bhagwant Mann खुद सरकारी हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल कर रहे हैं चुनावी प्रचार के लिए और पंजाब सरकार के पैसों का दुरुपयोग कर रहे हैं। तो पहले जब चरणजीत सिंह चन्नी को बोलते थे वही चीज़ आज खुद क्यों दोहरा रहे हैं?
नहीं, देखिए देखिए Congress के जो मुख्यमंत्री थे चन्नी जी, उन्होंने इन्होंने कहा, लेकिन आज ये देखिए बीच में हिमाचल में ये दौरे, हिमाचल में चुनाव है, सारा सिस्टम जो है, सारा तंत्र जो है वो पंजाब का लग रहा है। जो तंत्र पंजाब की जनता की सेवा के लिए, जनता के लिए होना चाहिए था, वो अब सारी ताकत उन्होंने हिमाचल में लगा दी है। लेकिन हिमाचल की जनता बहुत समझदार है, इनके झूठे और इनके बहकावे में बिल्कुल नहीं आएगी, है ना। और जो पैसा यहाँ लगना है वो तो पंजाब की जनता को बोलना चाहिए, वहाँ के जो लोग हैं उनको डालना चाहिए कि आप ये हेलीकॉप्टर जो पंजाब की सेवाओं के लिए, पंजाब प्रदेश के लिए है, वो दूसरे प्रदेश में क्यों ले जाने, और लोग इस आवाज़ को उठा भी रहे हैं।
ठीक है, Delhi में जिस तरीके से हाल अभी आप बता रहे थे मुझे कुछ, वो सब आप बताइए कि क्या क्या आपने यहाँ पर देखा है और किन किन चीज़ों को लेकर Arvind Kejriwal जो है चीज़ों को इग्नोर कर रहे हैं।
नहीं देखिए, Delhi में मैं आपको बताता हूँ मनीषा, अभी देखिए अप्रैल आ गया है, अभी बारहवीं के एग्ज़ाम होंगे बच्चे, करीबन हर साल Delhi में करीबन ढाई लाख बच्चा बारहवीं पास करता है। आपको जान के बड़ा वो होगा कि Delhi में मात्र साठ हज़ार बच्चों को ही Delhi यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिल पाता है। कितने हज़ार बच्चों को? साठ हज़ार बच्चों को। एक लाख नब्बे हज़ार बच्चों को एडमिशन नहीं मिलता। वो बच्चे या तो दूसरे प्रदेशों में पढ़ने जाते हैं या कुछ और वोकेशनल ट्रेनिंग वो लोग लेते हैं लेते हैं ना। अगर Delhi के मुख्यमंत्री जी ने सात साल पहले जो इन्होंने वादे किए थे कि हम बीस विश्वविद्यालय खोलेंगे, अगर वो विश्वविद्यालय खुल जाते तो आज एक लाख नब्बे हज़ार बच्चों को कहीं ना कहीं उनको क्या होता कि उनको दूसरे स्टेट में ज़्यादा फीस में एडमिशन नहीं लेना पड़ता, अपने ही प्रदेश में पढ़ते। नंबर एक तो विषय ये है। दूसरा ये है कि इनका जो प्रॉपर अस्पतालों की आज बात करें, आज Delhi का मैक्सिमम 80 परसेंट जो हेल्थ केयर सिस्टम को जो देख रहे हैं, जो मतलब हमारे अस्पताल से जो है वो प्राइवेट सेक्टर है। पिछले सात साल में एक भी नया अस्पताल नहीं खुला।
मैंने पीछे कहा कि कोरोना काल में सबसे ज़्यादा अगर नुकसान कहीं किसी प्रदेश में हुआ तो वो हुआ दिल्ली में। ऑक्सीजन की कमी सब कुछ है। अब ये पचास हज़ार करोड़ रुपए प्रधानमंत्री के चले गए, किस मुँह से गए? अभी चुनाव से पहले कहने लगे कि भाई हर बहन को हज़ार हज़ार मिलेगा, किसानों को ये मिलेगा वो मिलेगा। तब इन्होंने क्या प्रधानमंत्री मोदी से पूछा था? पूछा था कि भाई क्या आप हम जी ये आप हमें सहयोग करोगे, हम ऐसा आश्वासन कर रहे हैं। तब तो इन्होंने लोगों को बेवकूफ़ बनाना था, उनके वोट लेने थे, और आप लग रहा है कि चलाएंगे। आज एक महीने में देखिए, एक महीने से ज़्यादा समय हो गया Bhagwant Mann जी को मुख्यमंत्री बने हुए, अब वो फेल हो गए, अब समस्या आने लग गई। आज देखिए मुख्यमंत्री जी के कार्यालय के बाहर आए दिन कभी किसान प्रदर्शन कर रहे हैं, कभी सफाई कर्मचारी कर रहे हैं, क्योंकि जिनको बहनें वो जो बहनें जिनको कहता हर महीने के एक हज़ार रुपये पेंशन आएगी, जिन युवाओं को इन्होंने रोजगार की बात की थी, नौकरियों की बात की थी, वो अब वहाँ वहाँ प्रदर्शन करना शुरू कर रहे हैं। उन्होंने कहा भाई कि आपने कहा था कि एक महीने के अंदर नौकरी लग जाएगी, अब जो एक महीने का समय हो गया तो उनको लगता भी कुछ नहीं हो रहा।
हाँ।
तो वहाँ रोज देखिए आप मतलब Bhagwant Mann जी के घर के बाहर रोज वैसे लोग कम हैं, जो जिनको इन्होंने आश्वासन दिया उनकी लाइन लग गई।
हम्म। Arvind Kejriwal तो ये भी कह रहे हैं कि पाँच साल में 20 लाख नौकरियां देने का टारगेट है और ऐसा इतिहास में पहली बार होगा जो कोई सरकार पाँच साल में 20 लाख नौकरियां देगी।
सात साल में देखो दिल्ली की बात करूँ, सात साल में दिल्ली में कितने आप आरटीआई लगा लीजिए, अभी एक आरटीआई निकली जिसमें चार सौ या पाँच सौ के करीब नौकरियां इनकी थी टोटल।
वो तो कह रहे हैं बारह लाख नौकरियां दे दी उन्होंने।
अब इसमें भी देखिए दो चीज़ें हैं भाई, सेम सब दिल्ली के मुख्यमंत्री जी का स्टेटमेंट आप उठा लीजिए, सारा आपको गूगल पे यूट्यूब पे मिल जाएगा।
जी।
दिल्ली के उप मुख्यमंत्री जी का यूट्यूब मतलब उनके स्टेटमेंट उठा लीजिए, दोनों के स्टेटमेंट में फ़र्क है। आप शराब की दुकान में बात करते हैं तो दिल्ली के मुख्यमंत्री कहते हैं जी हमने साढ़े पाँच सौ दुकानें खोली, जबकि इनका जो गजट आया, जो इनका जो आया, जो इसका आबकारी नीति का, उसमें आठ सौ चालीस दुकानें हैं। तो कहीं भी कुछ भी जो एक संवैधानिक पद पर ये लोग बैठे हुए हैं कुछ भी बोल देते हैं। पब्लिक बहुत समझदार है, कब तक आप इस तरह से ऐसे ये चीज़ें करते रहेंगे, ज़्यादा लंबा समय तक नहीं चलने वाला। आज पांच राज्यों में चुनाव हुए, पांच राज्यों में से चार राज्यों में आम आदमी पार्टी की जमानत जब्त हो गई। पंजाब में ठीक है, लेकिन पंजाब की जनता को आप समझ रहे एक महीने में जिस तरह से वहाँ से आ रहे हैं, अभी कुछ दिन पहले देखा आपने उसके पंजाब में किसानों की पिटाई हो गई।
हम्म, बिल्कुल।
भाई किसानों ने कहा कि आपने चुनाव के टाइम में बहुत सारे आश्वासन दिए थे कि भाई जो लोग खेती बाड़ी करेंगे उनके लिए बिजली माफ़ कर देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। जब वो चीज़ नहीं हुई तो उनका आक्रोश, भाई उनको लगा कि भाई अब चीज़ें हो जाएंगी, लेकिन वो चीज़ें नहीं हो रही तो वो जब गए मुख्यमंत्री का निवास पे तो उनकी पिटाई कर दी गई।
हम्म। Arvind Kejriwal 20 लाख नौकरियां देने की बात कर रहे हैं, लेकिन MCD के तेरह हजार करोड़ नहीं लौट आ पाए और फिर एम्प्लॉयज को सैलरी भी नहीं देते, तो 20 लाख नौकरियां कहाँ से देंगे और किसे देंगे?
नहीं देखिए, सबसे बड़ी चीज़ है कि हम कहते हैं कि राजनीति ज़रूर करिए आप, लेकिन जो एक सरकारी कर्मचारी है जो बड़ी ईमानदारी से अपनी नौकरी करता है, जिसका राजनीति से कोई कोसों दूर कोई नहीं है, वो सुबह अपना नौ बजे जाता है और शाम को छः बजे आता है। जब उसकी तनख्वाहें रोकी जाती है, देखिए शीला जी के टाइम पे, शीला जी ने पंद्रह साल दिल्ली में मुख्यमंत्री रही। आप किसी भी दिल्ली के MCD के कर्मचारी से पूछ लीजिए, चाहे वो डॉक्टर हो, पैरामेडिकल स्टाफ हो, सफाई कर्मचारी हो, टीचर हो, कुछ भी हो, है ना, उनसे पूछे कि क्या पहले होता था, वो कहेगा जी सात साल में हुआ ऐसे।
ये जो परेशान करने वाली जो राजनीति है, जो जिनका सरकारी कर्मचारियों को शोषण किया जा रहा है, सरकारी कर्मचारियों को जो शोषण करने की जो राजनीति Kejriwal जी चल रहे हैं, ये ठीक नहीं है।
हम्म। हम्म, हम्म।
राजनीति आपने करना, आप भाजपा है, अन्य पार्टियों से आप करिए, खूब करिए, लेकिन जो सरकारी कर्मचारी जो एक ज़रा अपनी बड़ी ईमानदारी से सेवा करता है, उसकी तनख्वाह रोक रोक करके, रोक रोक करके आपने तो ठीक है उसकी तनख्वाह नहीं रो, उसके देखो आप राजनीति, आप BJP को डाउन करने के लिए कर रहे हैं, लेकिन नुकसान तो बेचारा सर, सरकारी कर्मचारी का कर रहे हैं।
बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म। बिल्कुल।
उसके घर में बच्चे हैं, खर्चे हैं, ये कोरोना के बाद तो बहुत सारी स्थितियाँ खराब हो गई, लेकिन Kejriwal जी को इतनी समझ तो होनी चाहिए कि भाई कि मुझे ये जो सरकारी कर्मचारी है, जो बेचारा जिनके कारण पूरा सिस्टम चलता है, उन, उनको तनख्वाह नहीं रोकनी चाहिए।
हम्म। हम्म, हम्म,
राजनीति लोग तो भाई पाँच साल राज किया, फिर दूसरी सरकार, दूसरी पार्टी की सरकार आ गई, लेकिन उसने तो परमानेंट रहना है, वो तो परमानेंट काम करना है।
बिल्कुल।
आपकी इमेज खराब हो रही है।
हम्म, जहां अरविंद Kejriwal ये कह रहे हैं कि किसी के बाप का पैसा नहीं है, सेंट्रल को पैसा देना होगा हर राज्य की आ, मतलब लोगों को सेवाएं पहुंचाने के लिए, तो अरविंद Kejriwal किसके पैसों पर एडवर्टीजमेंट करते हैं?
Delhi, Delhi के लोग भी तो ये कह रहे हैं, Delhi के MCD के कर्मचारी तो कह रहे हैं भाई किसी के वापस ठीक है, वो तो हम लोगों का पैसा है।
हम्म। हम्म।
Delhi की जनता ये कह रही है कि भाई जो हम टैक्स दे रहे हैं उस पैसों को आप Delhi में लगाइए।
हम्म।
Delhi के रोडों पे, पीडब्ल्यूडी के रोडों की स्थिति देखिए, आज Delhi दुनिया का सबसे पॉल्यूटेड शहर है।
हम्म।
ये सिंगापुर लंदन की बात कर रहे थे, लेकिन आप आंकड़ों को उठाइए, Delhi देश का, दुनिया का सबसे पॉल्यूशन, मतलब इसमें दूषित इतना पॉल्यूशन है यहाँ पे, उसका सबसे बड़ा सर्वे का जो नतीजा आया, अभी सर्वे का एक आया, उसमें से करीबन 33% जो है वो Delhi की पीडब्ल्यूडी की रोडें हैं, जो, जो जिनकी मेंटेनेंस बहुत लंबे समय से नहीं हुई, धूल उठती है जिसके कारण यहाँ पॉल्यूशन बढ़ता है।
बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म।
तो आप उतना पैसा अगर उन पीडब्ल्यूडी की रोड पे करें, जो टैक्स इकट्ठा हो रहा है, आपने क्या किया, आपने अपने मार्केटिंग में, प्रमोशन पे, अपने इंटरव्यूज़ में आपने खूब पैसा लगा रहे हैं, आपको पब्लिक के पैसे की बिल्कुल चिंता नहीं है।
हम्म।
तो मोदी जी के बात तो एक तो मोदी जी की बात करते हैं, वहाँ कहते हैं कि भाई कि जनता का पैसा है, तो Delhi की जनता का पैसा भी तो आप Delhi के डेवलपमेंट में लगाइए।
बिल्कुल बिल्कुल ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद आपका सर। तो देखिए ये थे हमारे साथ विनोद बचाटी जी, इन्होंने हमें जिस तरीके से बताया है, अरविंद Kejriwal जहां एक तरफ बोलते हैं कि मोदी सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट अगर पैसा दे रही है किसी राज्य की सरकार को तो वो किसी के बाप का पैसा नहीं है, पब्लिक का पैसा है। तो दूसरी तरफ अरविंद Kejriwal भी सरकार के पैसों से ही अपना एडवर्टीजमेंट करते हैं, हर जगह अपनी पार्टी का चुनाव प्रचार कर रहे हैं, सरकारी हेलीकॉप्टर पर अपनी चुनावी यात्राएं भी कर रहे हैं। तो आप किसके पैसों से इतना घूम रहे हैं या फिर चुनाव प्रचार कर रहे हैं या अपनी पार्टी का एडवर्टीजमेंट कर रहे हैं? आप भी तो पब्लिक के टैक्स के पैसों से ही ये सभी चुनाव प्रचार कर रहे हैं और अलग-अलग जगह अपने होर्डिंग्स लगा रहे हैं, टीवी में अपनी एडवर्टीजमेंट दे रहे हैं। ये किसके पैसों से कर रहे हैं आप? आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा आपका इस पर क्या कहना है। हमारे साथ ऐसे ही बने रहिए। धन्यवाद।